हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? जैसे कि अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो B.Com 1ST semester CCF। कल मैंने एक वीडियो बनाया था और मैंने आपको बताया था कि आप लोगों का शेड्यूल, एग्जामिनेशन शेड्यूल आ चुका है और एग्जामिनेशन चालू हो रहा था 4 तारीख को। बट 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 अभी एक नया शेड्यूल आया, अभी एक नया नोटिस आया है, जिस नोटिस के जरिए ये बताया गया है कि आपका एग्जामिनेशन का डेट जो है थोड़ा सा चेंज किया गया है। तो ध्यान से सुनिएगा, चेंजेस मैं बताता हूं आपको। मेनली जो पहले एग्जाम 4 तारीख को हुआ करते, हो, स्टार्ट हो रहा था, वो एग्जाम एक दिन पहले प्रीपोन्ड करके 3 तारीख से एग्जाम चालू हो रहा है। इसका मतलब आप जो इंग्लिश का एग्जाम जो मैंने बताया था आपको 4 तारीख का है, वो अभी जो है आपका 3 तारीख का, आप देख पा रहे हो यहाँ पे एईसी जो है आपका 3 तारीख को है। वहां पे 5 और 6 तारीख को तुम्हारा सीबीएसई का एग्जाम था, यहाँ पे आपको 4 और 5 है, मतलब 3 4 5, 3 4 5, 3 4 5, याद रखिएगा। पहले 4 5 6 था, ये है 3 4 5 में आपका एग्जाम है और ये पूरा आपका होम बेस्ड होगा। उसके बाद डीएससीसी का एग्जाम में कोई चेंजेस नहीं आया है, जिससे 8 तारीख को था अभी भी वही है। डीएससीसी का मतलब क्या है सर? अकाउंटेंसी। अकाउंटेंसी का एग्जाम आज भी वही है जैसे था 8 तारीख को। एसईसी सेम, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट भी आपका 9 तारीख को पहले भी था, अभी भी 9 तारीख को है, और 16 तारीख को आपका पीपीएम जैसे था वैसे है। इसका मतलब ये हुआ कि जो मेजर चेंजेस आया है, वो मेजर चेंजेस जो है वो आपका बेसिकली आया है सिर्फ और सिर्फ वो आपके जो कॉलेज बेस्ड एग्जामिनेशन होने वाले हैं एईसी और सीबीएसई। पहले 4 5 6 था, अभी 3 4 5 है। ठीक है, इस तरीके से एक एक अपडेट को पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को दबा के रखिए। ठीक है, और अच्छा लगे तो बहुत जरूर से शेयर कीजिएगा। Thank you.